अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं आपकी होस्ट सुमा और आप देख रहे हैं suma cooking show. आज मैं आपको ब्रेड रोल्स बनाना बताऊंगी कि किस तरीके से हम ब्रेड रोल्स बना सकते हैं। अज्जा: चिकन एक कप, डबल रोटी दस स्लाइस, गाजर आधी बारीक कटी हुई, शिमला मिर्ची एक अदद बारीक काट लें, बंद गोभी आधी बारीक काट लें, काली मिर्ची हस्बे जायका, अंडा एक अदद फेंट लें, मस्टर्ड पेस्ट एक चाय का चम्मच, नमक हस्बे जायका, चीज़ स्लाइस दो स्लाइस बारीक टुकड़ों में काट लें, कुकिंग ऑयल हस्बे ज़रूरत, मयोनीज आधा कप। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अब तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड बेल के बटन को क्लिक कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो की अपडेट्स आपको इजीली मिलती रहें। सबसे पहले चिकन को बॉयल कर लें और छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें। अब एक फ्राइंग पैन में दो चम्मच कुकिंग ऑयल डालकर गरम कर लें।
Cooking oil गरम करने के बाद और तमाम सब्जियों को नमक, काली मिर्ची, स्लाइस चीज़ के साथ लाइट ब्राउन फ्राई कर लें और इसे ठंडा कर लें। अब चिकन, तमाम सब्जियां फ्राई की हुई और मेयोनीज, इन सब को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। फिलिंग तैयार है। ब्रेड स्लाइस के किनारे काट लें और बेलन की मदद से रोटी की तरह बेल कर पतला कर लें ताकि स्लाइस थोड़ी सी बड़ी हो जाए और पतली हो जाए। अब इसमें फिलिंग डालकर रोल की शक्ल में तैयार कर लें। इसी तरह एक एक करके तमाम तैयार कर लें। आप फ्राइंग पैन में कुकिंग ऑयल गरम करें। इन रोल को अंडों में डिप करें और फ्राइंग पैन में फ्राई कर लें। केचप के साथ पेश करें। I hope आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर इस रेसिपी से रिलेटिव आपका कोई भी सवाल हो तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए और ये रेसिपी आपको कैसी लगी इसके भी कमेंट ज़रूर कीजिए। मुझे आपके फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। एंड इस वीडियो को लाइक करें एंड अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। Thanks for watching.